अब हम करेंगे probability चैप्टर, जो कि चैप्टर नंबर 13 है एनसीईआरटी की बुक में। हमने सभी सॉल्यूशंस को इसके पहले वाले चैप्टर जैसे डिफरेंशियल इक्वेशन, वेक्टर्स और, uh, integration, application of integral basically उसमें कंप्लीट किया हुआ है। और इस वाले पार्ट में अगर आपको एक छोटी सी चीज़ पता होगी तो आप सभी क्वेश्चंस को आसानी से कर लेंगे एक्सरसाइज 13.1 के लिए। और वो ये है कि Conditional Probability क्या होती है। इसको समझने के लिए मैंने एक RD शर्मा से एक Example भी लिया है जिसको मैं बताऊंगा, जैसे कि क्लैरिटी एकदम कंप्लीट हो जाए आपकी। और एक चीज़ मैं इंपॉर्टेंट और बता दूं कि Conditional Probability के लिए एक फॉर्मूला जो कि हमें पता होना चाहिए वो ये है कि probability ए गिवन की बी अकर कर चुका है, जहां पे ए और बी है क्या, A and B are certain events. अब कौन से इवेंट्स हैं, कुछ इवेंट है, मुझे नहीं पता वो कौन से इवेंट है। तो कोई एक्सपेरिमेंट हुआ था, उसका एक सैंपल स्पेस आया, तो क्या हुआ, एक एक्सपेरिमेंट रन किया गया, उससे एक आया सैंपल स्पेस, एक एक्सपेरिमेंट रन हुआ और उससे आया एक सैंपल स्पेस। उस सैंपल स्पेस के कई आउटकम्स हो सकते थे, सही बात है, कई आउटकम्स का ही एक सेट होता है सैंपल स्पेस। तो उसमें से मैंने दो इवेंट को जनरेट कराया, जो कि दो इवेंट कहलाए, एक इवेंट ए और एक इवेंट बी। Probability जनरली जब ए की निकाली जाती है तो वो होती है n number of elements favourable to A event upon total number of events in the sample space, total number of elements in the sample space या आउटकम्स, ठीक है। तो वो होती है probability of the event A. जब आप probability ऑफ बी निकालते हो तो आप लिखते हो number of elements in the event B upon the number of elements और the total, uh, you can say the the outcomes in the sample space. लेकिन जब आपसे कोई बोलता है कि what is probability A given B, यानी कि बी अकर कर चुका है, क्या probability है, तो अब आप बुद्धि लगाइए, अगर बी अकर कर चुका है इसका मतलब बी, इसका मतलब बी अकर कर चुका है, उसमें से मुझे ए को चुनना है। बी अकर कर चुका है, बी आ चुका है, बी एक इवेंट है जिसके अंदर कुछ आउटकम्स पड़े हुए हैं, कुछ सेट्स, कुछ वो एक सेट है, वो अकर कर चुका है, उसमें से मुझे ए को चुनना है। इसका मतलब A is a part of B now. तो मैं लिखूंगा कि कितने एलिमेंट हैं जो ए और बी में कॉमन है, यानी इवेंट ए और इवेंट बी में दोनों में कितने कॉमन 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 एलिमेंट्स हैं, कॉमन आउटकम्स हैं, है ना। अपॉन ऑब्वियसली आप किसमें से निकाल रहे हो probability, किससे कैलकुलेट कर रहे हो, आप probability कैलकुलेट कर रहे हो हम्म, number of elements in the B set, यानी कि बी सेट में से मैंने खोजे ना, तो मेरा जो सैंपल स्पेस है इस बार वो बी है, यानी कि इस बार B is treating as a sample space. B ने बोला मैं आज सैंपल स्पेस बन जाता हूं क्योंकि तुम मुझसे सिलेक्ट कर रहे हो। जो सैंपल स्पेस ओरिजिनल एक्सपेरिमेंट का था वो अब एग्जिस्टेंस में नहीं है इस समय। अब हमारे लिए B as a sample space exist करता है क्योंकि मैंने बी के रिस्पेक्ट में बात करनी है, क्यों मुझे ये बोला गया है कि बी अगर कर चुका है तो मुझे जब भी देखना है तो मुझे बी के अंदर झांक कर देखना है, मुझे सैंपल स्पेस में क्या हो रहा था बड़े वाले में उसमें कुछ फर्क नहीं पड़ता, समझ गए। इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि हमने पाया कि यहाँ पे जो सैंपल स्पेस एस था वो बेसिकली बी बन जाएगा, तो number of elements in B हो जाएंगे।
मुझे लगता है आप समझ गए होंगे। और अगर आप ये समझ गए ना तो आपको अब एक छोटा सा वो आना चाहिए। अगर मैं इन दोनों साइड को डिवाइड कर दूं सैंपल स्पेस से, जो कि गलत नहीं है क्योंकि मैं किसी भी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को सेम एलिमेंट से डिवाइड मैं मल्टीप्लाई कर सकता हूँ, सेम ही एलिमेंट का मल्टीप्लाई एंड डिवाइड, तो वही मैं कर रहा हूँ। तो मैं दोनों साइड डिवाइड कर रहा हूँ number of elements in the sample space, और ऐसा करने से ये probability का ही तो फॉर्मूला है, लेकिन इस बार जो probability है वो ए इंटरसेक्शन बी के लिए है, क्योंकि ऑब्वियसली वो number of elements in A intersection B upon total number of elements या total number of favourable outcomes या नंबर ऑफ आउटकम्स, ठीक है, अपॉन probability ऑफ बी। यही कहलाती है probability ए गिवन बी अगर हो चुका है। अब जनरली हमें कंफ्यूजन ये होता है कि बी गिवन ए के लिए बस ऑब्वियस सी बात है, तो बी गिवन ए अगर आपसे पूछे तो इस बार उल्टी बात हो रही है, मुझे क्या पता कि ए कौन है और बी कौन है, वहां पे पी है, क्यू है, एक्स है, वाई है, क्या फर्क पड़ता है। मुझे तो इतना सिखाया गया कि हमेशा इंटरसेक्शन होगा। अब मैं यहाँ पे लिखूंगा बी इंटरसेक्शन ए, पर आपको पता है A intersection B and B intersection A are one and the same thing, isn't it. यहाँ पे ए आएगा क्योंकि आप रिस्पेक्ट टू ए देख रहे हो। अब आप कह रहे हो मैं ए को एज अ ट्रीट करूंगा सैंपल स्पेस और उसमें से सोख रहा हूं कि बी अकर करेगा, यानी कि ए अकर कर चुका था, क्या चांस है कि अब बी अकर करे, इवेंट बी हो। तो इसका मतलब इसको मैं सेम लिख सकता हूं probability A given B upon probability A, और यहां से ये आ गया probability बी गिवन ए। इसका मतलब आप ए इंटरसेक्शन बी को दोनों तरीके से लिख सकते हो, P, P of A given B into P of B और P of B given A into P of A. तो दोनों समझ रहे हो आप, तो दोनों इक्वल है basically, P A intersection B दोनों से सेम ही आएगा, अलग नहीं आ सकता। इसको समझने के लिए अब मैं एक Example, जैसा मैंने बोला शुरुआत में कि मैं RD शर्मा का एक Example लेना चाहता हूँ, ठीक है, वो मैंने लिख लिया है क्वेश्चन को। तो ये एक क्वेश्चन नंबर 1 है बेसिकली एक्सरसाइज में उसके, आई थिंक 31 या 32 चैप्टर है, वो पुरानी या नई बुक के हिसाब से चेंज हुआ है। तो हमें क्या करना है, 10 cards numbered 1 to through 10 are placed in a box, mixed up thoroughly and then one card is drawn randomly. तो मेरे पास एक सैंपल स्पेस तो आ गया। क्या कहता है वो सैंपल स्पेस? वो सैंपल स्पेस कहता है बेटा that it is equals to element from 1 to 10। सही बात है, क्योंकि एक बॉक्स था उसमें से 10 कार्ड को डाल, 10 कार्ड को पुट किया गया जिनका नंबर 1 से लेके 10 तक है। तो ये हमारे सैंपल स्पेस के आउट एलिमेंट्स है, ठीक है, हो गया। अब ये कह रहा है कि एक one card is drawn randomly, अच्छा one card is drawn randomly, ठीक है। So now you think about it, if it is known that the number on the drawn card is more than 3, think about it. अगर मुझे ये बोला जाता है कि नंबर जो निकाला जा रहा है वो तीन से ज्यादा है, तो ये एक, एक इवेंट है। लेट सपोज ये एक इवेंट है ए, मुझे नहीं पता कि A intersection A given B निकालना है या बी गिवन ए निकालना है, बस मैं तो सॉल्व करने जा रहा हूं। तो क्या होगा, लेट सपोज एक इवेंट है ए, ए कहता है कि मोर देन थ्री होगा, जो कार्ड पे नंबर होगा वो मोर देन थ्री होगा। अब आप सोचिए वो क्या हो सकता है, फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन और टेन। सही बात है। अब हमसे कहा जाता है what is the probability that it is an even number. Even number भी होने की एक, एक, एक इवेंट हो सकता था, बाद में मुझे इंटरसेक्शन निकालना है, ऑब्वियस सी बात है। अब आप समझ रहे हो उसका क्या लॉजिक होता था जब वो दो इवेंट के बारे में बोलता था, वो दोनों इवेंट को लिंक कर रहा है, पर उससे पहले आपको दोनों इवेंट के इंडिविजुअल एग्जिस्टेंस को निकालना पड़ता है, उनके इंडिविजुअल एलिमेंट्स को निकालना पड़ता है। तो यानी कि यहां पे आ जाएगा बी। अब आप सोचिए वो कह रहा है it is an even number, एक ऐसा इवेंट अगर कराना है कि जो एक इवन नंबर होता हो, क्या क्या इवन नंबर है यहां से, टू फोर सिक्स एट और टेन। यहां तक समझ गए? अगर आप यहां तक समझ गए ना तो अब आप इसको सोचिए, वो हमसे कह रहा है if it is known that the number on the drawn card is more than three, क्या probability है कि वो इवन होगा, यानी ए अकर कर चुका है, यानी ए अकर कर चुका है। ये पता है मुझे कि जो कार्ड पे मेरे पास नंबर है वो तीन से, तीन से तो ज्यादा है। अब क्या चांस है, अब क्या चांस है कि वो नंबर इवन भी हो, वो नंबर इवन भी हो। तो ए इंटरसेक्शन बी क्या कहता होगा, पहले तो ये बताइए कि वो नंबर इवन भी हो, तो तीन से ज्यादा है और इवन भी हो, ऐसे कितने नंबर एग्जिस्ट करते हैं। देखिए ए इंटरसेक्शन बी सेट कौन सा होगा, देखिए फोर सिक्स एट और टेन। यहां से मैं एक चीज लिख देता हूं, this implies number of elements in A are three and four seven, number of elements in B are three to five and number of elements in the intersection of it are four. ठीक है, अब एक मिनट सुनिए, ये कह रहा है if it is known that the number on the drawn card is more than three, मैंने एक कार्ड निकाला उस पर नंबर तीन से ज्यादा था, ये हो चुका है, दिस इज द एग्जिस्टेंस, ये ये ऑलरेडी आ चुका है, ये मेरे पास सेट पड़ा हुआ है। अब मुझे ये चुनना है, उसमें से मुझे निकालना है कि वो एक इवन नंबर हो। तो जो ए सेट आ चुका है बेटा सुनो, जो ए सेट आ चुका है इसमें से मुझे निकालना है कि वो नंबर क्या हो, इवन हो। तो ये मेरा बेस हो गया, ये मेरा सैंपल की तरह ट्रीट होगा, इसका एग्जिस्टेंस खत्म हो चुका है। ठीक है, तो क्या करना है हमें, बेसिकली हमें Conditional Probability निकालनी है। क्या होगी वो probability कि ए अकर कर चुका है, क्या probability है कि बी अकर करेगा, यानी कि वो इवन नंबर भी होगा, ए अकर कर चुका है। देखा आपने, तो हमने सीखा कि कोई फर्क नहीं पड़ता, ए इंटरसेक्शन बी probability होती है, लेकिन यहां मैं इसे नंबर ऑफ एलिमेंट से करूंगा, number of elements in A intersection B upon number of elements in the this, यहां पे गलती मत करिएगा, number of elements in A, क्यों? क्योंकि ए अगर कर चुका है, आप उसमें से कुछ चुनने जा रहे हो। इतना क्यों मैं इतना क्यों इस पे वो कर रहा हूं, स्ट्रेस दे रहा हूं, क्योंकि अगर आपको ये नहीं समझ में आया तो पूरा चैप्टर व्यर्थ है बेटा, पूरा चैप्टर वेस्ट है, कुछ कुछ नहीं समझ में आएगा, कुछ भी नहीं समझ में आएगा। इसको समझने की इससे पूरा कोशिश करिए, इस वीडियो को दोबारा रिपीट कर लीजिएगा यहीं से, ठीक है, जहां से नहीं आया कि एन ए इंटरसेक्शन बी यानी कि कॉमन कितने ऐसे एलिमेंट्स हैं जो दोनों में होते हैं, यानी कि कौन से वो एलिमेंट्स हैं जब तीन से भी ज्यादा है और इवन भी है, तीन से भी ज्यादा है और इवन भी है, तो वो चार छह आठ और दस ही हो सकते हैं। अब आप कह रहे हो कि उसको मुझे चुनना है कुछ किस वाले सेट से, ए वाले सेट से, तो भाई ए मेरा, ए मेरा सैंपल स्पेस है, A is now my new sample space, ये शब्द को समझिए, A is my new sample space जिसमें से मैं चुनाव कर रहा हूं। तो अपॉन टोटल फेवरेबल आउटकम्स तो लिखते हो, टोटल पॉसिबल आउटकम्स तो लिखते हो नीचे, ठीक है, फेवरेबल बोल गया सॉरी, टोटल पॉसिबल आउटकम्स ही तो लिखते हो। What are the total possible outcomes for that, it is A, for A set से आता है। तो कितना हो जाएगा देखिए, एन ए इंटरसेक्शन बी फोर था और एन ए कितना था, सेवन था, तो answer is four by seven, that's the answer. समझे आप कितना इजी हो गया, how easy it is now. अगर आपको ये नहीं समझ में आया और रिपीट मार के देखिएगा इसी चीज को, आपको समझ में आ जाएगा। मैं पहला क्वेश्चन करने जा रहा हूं, NCERT exercise 13.1 question number 1। Given that E and F are events such that these are now very simple formula based question, इसमें समझाता नहीं है टीचर, समझा चुका हूं मैं, पीछे वाले पार्ट को देखिए, ठीक है। Given that E and F are events such that probability for the event E to occur is 0.6, for F to occur is 0.3, and the common probability for E and F both to occur is 0.2. Find P intersection F. अब तो मतलब मैं कुछ समझाऊंगा थोड़ी, तो फॉर्मूला लगाऊंगा। It is P E intersection F upon P of F, which is nothing but 0.2 upon 0.3, which is nothing but 2 by 3. Simple. Probability F given E. What is probability F given E? It is probability of the occurrence of E intersection F upon the probability of E. इस बार चेंज हो गया बेटा, तो ये हो गया 0.2 upon 0.6, which is 2 by 6 और 1 by 3. ठीक है, समझ गए बात को? तो आपको ये अगर समझ में आ चुका है then it is comparatively super easy. देखिए मैंने पीछे वाले पार्ट में समझाने की कोशिश की ऐसा क्यों हो रहा था। एक चीज और समझा देता हूं वहां पे, शायद मुझे लगता है क्या पॉसिबिलिटी, अगर मैं इसको दोनों को नंबर ऑफ सैंपल स्पेस से डिवाइड करता, ऑब्वियसली कुछ चेंज नहीं हो रहा होता, क्योंकि दोनों में डिवाइड बाय सेवन ही कर रहा होता, सॉरी डिवाइड बाय टेन कर रहा होता, क्योंकि दस है सैंपल स्पेस में नंबर ऑफ एलिमेंट्स, है ना। तो दोनों ही केस में दोनों ही केस में 10 डिवाइड हो जाता है और फिर यहाँ पे मैं पी भी लिख सकता था, तो पी नहीं निकाला मैंने, एन से समझाने की कोशिश की है। पी तो ऑब्वियसली लिख ही सकते हैं आप यहाँ पे, क्योंकि दोनों में एन एस ही होगा, है ना। ठीक है, नेक्स्ट करते हैं question number 2। Compute, compute P A given B if, sorry I am reading it wrong, I am sorry, probability A given B has occurred और E A given that B has occurred, मैं शॉर्ट में बोल रहा हूँ। If P of B is 0 and this is this, कोई बात नहीं, बकवास है। देखिए एक फॉर्मूले में एक अननोन होता है और बाकी सब नोन होते हैं, अगर एक इक्वेशन है तो, और उसको सॉल्व करना जाता है। अब आप कभी ये गायब कर दो, कभी वो गायब कर दो, उससे फर्क कोई कुछ नहीं पड़ता है। ठीक है, देखिए probability ए गिवन बी, यहाँ तो एकदम डायरेक्ट है, बल्कि इस probability A intersection B upon probability B, अभी मुझसे ए पूछता ये देकर तो वो भी निकाल लेते, बी गिवन ए देकर ये पूछ लेता, ए निकाल दो, निकाल लेते तब। चलिए तो ये हो जाएगा 0.32 अपॉन 0.5 which is 32 by 50। ठीक है, fine. So this is equal to sixteen four eight, no two sixteen twenty five, sixteen by twenty five. Okay, तो आप समझ गए, वेरी इजी। नेक्स्ट करते हैं, इसका आंसर लिख देता हूँ एक मिनट। Sixteen by twenty five, fine, हाँ मतलब और कुछ है नहीं इसमें, ठीक है। Probability ए 0.8, मैं सोचा था कि क्या वहाँ पे ए आ सकता था, पर वो पी गिवन नहीं था, उल्टा वाला दिया नहीं था, दे देता तो शायद निकल जाता वो भी, क्योंकि तब हमें सब पता था। P of A equals to 0.8, P of B equals to 0.5, this, ठीक है। अच्छा, तो अगर मुझे ये पता है P of A equals to 0.8, हमें निकालना है P A intersection B, I am sorry, तो फिर इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमें लिखना पड़ेगा probability बी गिवन ए क्या होता है, ठीक है, वहीं से आएगा ये वाला, ठीक है। ये होता है probability B intersection A upon probability of A, और ए इंटरसेक्शन बी, कोई फर्क नहीं पड़ता, मैंने पहले बोला हुआ है। तो इसको मैं रिप्लेस कर दूंगा probability ए इंटरसेक्शन बी, ये कम्यूटेटिव होता है, A intersection B is same as B intersection A, upon probability A is 0.8 और ये गिवन है 0.4, मल्टीप्लाई कर देंगे 0.32 हो जाएगा। So this implies probability A intersection B is 0.32। Second part है ए गिवन बी, यही वाला देखा, इसीलिए मैं उस वाले में वही सोच रहा था, पर उसके लिए वो अपोजिट वाला देना चाहिए था ना। तो probability A given B is nothing but probability of A intersection B, जो अभी हमने फर्स्ट पार्ट में निकाला है, अपॉन probability ऑफ बी, जो कि है 0.32 अपॉन 0.5, एग्जैक्टली सेम आ गया। देखा अब आपको मैं क्या कह रहा था, वहां पे क्या बोल रहा था, ए का मतलब पता ही नहीं था वहां पे, इसलिए नहीं कर पा रहे थे। तो ये हो जाएगा 32 बाय फिफ्टी और इक्वल्स टू अभी निकाला था सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव। ठीक है, नेक्स्ट करते हैं probability ए यूनियन बी। अच्छा, इसके लिए आपको ये वाला फॉर्मूला पीछे probability में इलेवेंथ में पढ़ाते हैं। Probability of A union B is probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B. ये सेट थ्योरी से आता है, वेन डायग्राम से भी सॉल्व किया जा सकता है। N A, N A union B होता है N A plus N B minus N A intersection B. Eleventh में probability में ही बड़ा बता देते हैं पर। तो ए पता है हमें, आ, एक सेकेंड कितना है, जीरो पॉइंट एट। बी पता है हमें जीरो पॉइंट फाइव, और ए इंटरसेक्शन बी कितना हमने निकाला था, नहीं पता है हमें शायद, अच्छा निकाला था जीरो पॉइंट थ्री टू। तो ये हो जाएगा आठ पाँच तेरह, तो one point three minus zero point three two, तो इसको मैं जीरो लिख लेता हूँ क्योंकि लाइक डेसिमल होने चाहिए। तो एट ट्वेल्व माइनस थ्री नाइन, दस में हो गया आठ, बारह में तीन नौ, जीरो पॉइंट नाइन एट, काफ़ी क्लोज टू वन है। ठीक है, तो आप मुझे लगता है आप ये समझ गए होंगे कि इस तरीके से ये आंसर आते हैं, सिंपल से फॉर्मूले हैं, कुछ ज़्यादा दिमाग है नहीं लगाना टीचर के लिए भी। नेक्स्ट करते रहेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर, ओके, ये एक रिलेशन दे दी गई है। देखिए ध्यान से, ये कंफ्यूज कर रहा है आपको। यहाँ से पी ऑफ ए की पहले वैल्यू निकाल लीजिएगा क्योंकि यहाँ पे ट्वाइस है। तो वो कह रहा है कि probability ऑफ बी जो है वो तो फाइव बाई थर्टीन है, आई एक्सेप्टेड, पर वो ये बोल रहा है कि two times of probability of A भी फाइव ऑफ बाई थर्टीन है। ठीक है, तो यहाँ से probability ऑफ ए निकाल दीजिए, वो हो जाएगी फाइव बाई ट्वेंटी सिक्स। यही मिस कर सकते थे आप, बाकी तो अब सब बकवास क्वेश्चन है। ए गिवन बी पता है तो उसका फॉर्मूला में पता है क्या होता है, it is probability of A intersection B. अब इसे निकालना जरूरी है क्योंकि ए यूनियन बी के लिए ये पता होना चाहिए, correct, upon probability of B. तो ये हो जाएगा probability of A given B, तो ये हमें पता है कितनी है, टू बाई फाइव। Probability निकालनी है ए इंटरसेक्शन बी की, बी की probability है फाइव बाई थर्टीन, तो बाय थर्टीन आएगा, तो इसको मैं डिवाइड बाय को यहाँ मल्टीप्लाई लिख सकता हूँ। आप समझ रहे हैं ना, डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में जाता है, बड़ा सिंपल सा लॉजिक। तो यहाँ से हमारा फाइव और फाइव कैंसिल हो जाएगा और इसके बाद हमें क्या मिलेगा, इसके बाद हमें मिलेगा थर्टीन इधर आ जाएगा। तो probability A intersection B is two by thirty. ठीक है, अब ए इंटरसेक्शन बी पता है हमें, पता क्या करना है, ए यूनियन बी। तो ए यूनियन बी क्या होता है, it is probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B. A की मैंने बताया था पहले निकालना जरूरी था क्योंकि वो ट्वाइस था, मिस नहीं कर सकते आप। फाइव बाई ट्वेंटी सिक्स क्या आएगा, फाइव बाई ट्वेंटी सिक्स, बी की आएगी फाइव बाई थर्टीन और इसकी आएगी two by thirteen. LCM twenty six जाएगा तो ये हो जाएगा फाइव टेन फोर, तो ये जाएगा eleven by twenty. That's the answer. कितना इजी हो गया, नहीं? समझ गए बात को? तो ये बहुत ही आसान तरीके से आ जाते हैं क्वेश्चन के सोल्यूशन, क्योंकि फॉर्मूला लगा रहे हैं। जब वर्ड प्रॉब्लम आएगा ना बेटा, इसलिए मैंने देखा Example में पहले वर्ड प्रॉब्लम समझाया, क्योंकि क्या है ये तो मैं कोई कोई भी सॉल्व कर देता। वर्ड प्रॉब्लम समझाने का लॉजिक ही यही था कि वहां समझिए। ये तो अभी तो बहुत ईजी है, अभी तो बहुत ईजी है, आने दीजिए वर्ड प्रॉब्लम, फिर पता लग जाएगी probability आपको। P of A, P of B, P A union B दिया, ठीक है, निकालते हैं। तो क्या होगा, पहले तो हमें ए यूनियन बी पता और ए इंटरसेक्शन बी निकालना है। तो पहले ए यूनियन बी का फॉर्मूला लगाइए, क्योंकि ए गिवन बी का तो है ही नहीं कि गिवन बी हैज अकर्ड, ऐसा वाला तो दिया ही नहीं, Conditional Probability तो दी नहीं है, तो भाई पुराने इलेवेंथ वाले फॉर्मूले को यूज कर लेंगे। <coughs> तो क्या हो जाएगा, probability A probability B minus probability A intersection B. अच्छा, तो ये हो जाएगा A six by eleven, B five by eleven minus seven by eleven. तो अरे sorry sorry sorry, seven by eleven यहाँ पे है, ये तो निकालनी है, मिस कर गया, गलत वैल्यू डाल गया। हम्म, ये तो पता करनी है, यूनियन दिया हुआ है, तो ये हो जाएगा इलेवन बाय इलेवन। अरे वाह, माइन वन वन मत बनाइएगा उसको, मत बनाइएगा, कोई फायदा नहीं, मैं बता रहा हूँ, क्योंकि बाद में फिर एलसीएम लेना पड़ेगा। इसको इधर भेजिए, इसको इधर, तो ए इंटरसेक्शन बी जो है वो आएगा eleven by eleven minus seven by eleven. हाँ आप समझे, तो आ जाएगा फोर बाई इलेवन। तो फर्स्ट पार्ट का तो आंसर ये आ गया, बड़ा सिंपल तरीके से आ गया, ठीक है। A given B probability, condition probability कि ए अकर करे, गिवन बी अकर कर चुका है, ठीक है, कर देते हैं solve. Probability A given B is probability A intersection B जो हमने निकाला है अभी, upon probability of B, which is seven by oh sorry four, it is four, four by eleven upon B की क्या दे रखी थी, फाइव बाई इलेवन। आपको पता है कि सेकेंड पोजीशन और फोर्थ पोजीशन का हट जाता है, कैंसिल हो जाता है, तो ये हो जाएगा फोर बाय फाइव। क्या आंसर आ जाएगा, four by five, that's the answer. ठीक है, समझ गए। लास्ट है P probability B given A, ये भी निकाल लेते हैं।
Probability B given A. Same है बेटा, फॉर्मूले लगा रहा हूँ, कुछ भी एक्स्ट्रा एडवांस तो कुछ कर ही नहीं रहा हूँ। A given intersection B upon probability of A. तो ए इंटरसेक्शन बी निकाला था अभी हमने फोर बाई इलेवन, और ए की थी I guess six by eleven, क्योंकि तभी इलेवन बाई इलेवन बना था वहाँ पे। तो ये हो जाएगी four by six which is nothing but two by three. ठीक है, दैट्स द आंसर। तो इस तरीके से आपको इजी इजी क्वेश्चन मिलते रहेंगे, आप इजी इजी करते जाओगे। चलिए थोड़ा सा आया लैंग्वेज वाला, अब अब थोड़ा करने में मुझे मजा आएगी, पहले नहीं आ रही थी। Determine E given F, E intersect E given F, तो E given F has occurred. तो अब करने के लिए इसमें क्या करना है, पहले तो तीन पार्ट है, तो पहले शुरू करते हैं। ई का सेट निकालना पड़ेगा पहले तो। A coin is tossed three times. इसको करने के लिए मैं आपको एक बहुत ही अच्छा तरीका बताता हूं, ठीक है। Coin one, coin two, coin three, इसके सैंपल स्पेस को निकालने का मैं बहुत ही अच्छा तरीका बता रहा हूं, यहीं पे लिख दे रहा हूं और वहां से आप सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो अब सबसे पहले समझिए क्या करते हैं, चार हेड चार टेल, दो हेड दो टेल, दो हेड दो tail, head tail head tail head tail head tail. बहुत इजी तरीके से आप इसमें सैंपल स्पेस लिख सकते हैं। तो ये सैंपल स्पेस मेरा एलिमेंट्स है H H H, H H T, H T H, H T T, T H H, T H T, T T H and T T T. अगर मान लेते हैं कि एक और होता, चार कॉइन होते, तो आप लिखते आठ एच आठ टी, फिर ये चार एच चार टी रिपीट होते हैं, दो एच दो एच टी ऐसे रिपीट होते हैं। बस इस तरीके से आप कभी भी सैंपल स्पेस लिख सकते हो बड़े आराम से कॉइन के केसेस में। सेम चीज करनी है हमें, तो हमें अब यहाँ पे इवेंट लिखना है, तो मैं डायरेक्टली ई लिख रहा हूँ क्योंकि I am not considering sample space का रिक्वायरमेंट है। तो it is for question number one part, please remember, मैं पहला वाला सॉल्व कर रहा हूँ। तो इसके लिए ई है head on third toss, third toss पे हेड आ जाए तो एक तो ये है एच टी एच, देखा आपने कितना आसान हो गया, थर्ड टॉस पे हेड आ जाए। अरे फर्स्ट वाला भी था, सॉरी मिस कर गया। एच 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 पहला एलिमेंट ही है, थर्ड टॉस पे हेड है, फिर एच टी एच, फिर टी एच एच, इसमें मिस नहीं करेंगे, अगर गलती से मिस करेंगे तो भी दिख जाएगा तुरंत से। टी टी एच, जैसे भी मुझे दिख गया, देखा आपने, लिख दिया आपने, एक दो तीन चार पोजीशन पे एच आ रहा है, लास्ट में देखिए यहाँ पे, यहीं पे तो आ रहा है थर्ड कॉइन पे या थर्ड टॉस पे। अब देखिए आप कहेंगे सर आपने तो तीन कॉइन बोले हैं, देखिए एक कॉइन तीन बार उछाला जाए या तीन कॉइन एक बार एक साथ उछाल दिया जाए, सैंपल स्पेस हमेशा सेम रहता है।
वो चेंज नहीं होता। तो तीन कॉइन के भी सैंपल स्पेस का आठ ही होते हैं आउटकम्स, आठ तरह के होते हैं, और अगर आपके तीन, एक कॉइन को तीन बार उछाला जाए तो भी आठ ही आ रहते हैं। तो आप इसे ऐसे मानिए कि C one C two C three is the same coin tossed first time, second time and third time. अगर तीन कॉइन टॉस हो रहे होते तो, तो ये C one represents first coin, C two represent second coin, C three represent third coin, इस तरह से बन जाता। अभी के लिए हमने सैंपल स्पेस बोल रहा हूँ, सिचुएशन बदल सकती है, सैंपल स्पेस सेम रहता है। तो कॉइन इज टॉस थ्री टाइम्स, तो C one C two C three के लिए अब हमने ये ऐसे कर लिया। तो तीसरी बार में हेड आ जाए वो लास्ट सी थ्री से पता लग रहा है, थर्ड टाइम जब कॉइन टॉस किया गया। एफ क्या है? एफ है heads on first two tosses, तो पहले दो टॉस पे हेड आ जाए, पहले दो टॉस पे हेड आ जाए, पहले दो टॉस पे हेड आ जाए, नहीं है, बस दो ही है। देखा कितनी आसानी से आ गया, आपको समझ में आया? चलिए, तो ये हो जाएगा एच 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 और दूसरा है एच एच टी, खत्म हो गया। अब और कोई, कोई और एलिमेंट नहीं आ सकता, कोई और इसमें फेवरेबल नहीं है। probability जब भी निकालनी हो तो इस तरह के सिचुएशन में एन वाले फॉर्मूले यूज करिए, पी वाले फॉर्मूले मत यूज करिए, ठीक है। तो पी ई गिवन एफ क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा एन ई इंटरसेक्शन एफ, जिसको मैंने निकाला नहीं अभी तक, अपॉन एन एफ। तो मैं ई इंटरसेक्शन एफ निकाल लेता हूं। हम्म, हम्म। तो यहां से मैं निकाल लेता हूं ई इंटरसेक्शन एफ। कौन सा एलिमेंट है? एच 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 है, एच एच टी नहीं है, तो बस एक ही एलिमेंट है कॉमन। तो यहां पे आ जाएगा number of elements in E intersection F कितने हैं, एक ही तो है, और number of elements in F दो है, तो probability बन गई वन बाई टू। समझ गए कितना आसान है? अरे भाई वो बोल रहा है, अब सुनिए इसको समझने की कोशिश करिए, यहां थोड़ा समझने की कोशिश करिए कि भाई एफ हो चुका है, इसका मतलब head on first two tosses आ चुके हैं, head on first two tosses आ चुके हैं, तो मेरे पास यही दो चांस है और तो है नहीं, दो फर्स्ट दो टॉस में हेड आ जाए, आ चुके हैं। क्या probability है कि तीसरे टॉस पे भी हेड आ जाए? क्या probability है कि तीसरे टॉस पे भी हेड आ जाए? अच्छा मुझे इसमें से बताना है कि क्या probability है कि तीसरे पे भी हेड आ जाए। तो दो आउटकम है टोटल, और फेवरेबल मेरे पास एक है, तो वन बाई टू। आप समझे भाई, दो ही तो हैं आपके पास, दो ही तो चांस है, दो ही तो तरीके हैं जिसमें से दो शुरुआत के दो बार में हेड आ जाए, दो ही तरीके हैं ऐसे, है ना। और अब ये बोल रहा है कि ये बता दो कि तीसरे बार में भी हेड आ जाए, तो ऐसा तो एक ही तरीका है, तो फेवरेबल एक है, पॉसिबल दो है, है ना। टोटल पॉसिबल आउटकम्स, फेवरेबल मेरे वाले एक है जो मुझे चाहिए, ई गिवन एफ के लिए जो मुझे चाहिए वो सिर्फ एक है, तो वन बाई टू हो गया। अब आप समझे, ऐसे करेंगे तो बहुत जल्दी हो जाएगा। अब देखिए इसको मैं कॉपी कर लेता हूं, इसको मैं यूज कर लूंगा अभी।
हाँ, अब मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है ई है एटलीस्ट टू हेड। क्वेश्चन भी यहाँ कॉपी कर लेता हूँ, थोड़ा जल्दी हो जाएगा, टाइम क्यों वेस्ट करना, नहीं ठीक, अब सही है ना। हाँ, तो मैं सेकंड वाला पार्ट कर रहा हूँ, थर्ड वाला मैं आपके लिए स्किप कर सकता हूँ, थोड़ा सा आइडिया दे दूंगा बस। ई क्या कह रहा है, एटलीस्ट दो हेड आ जाए, एटलीस्ट दो हेड आ जाए, तो कम से कम दो आए, ज्यादा से ज्यादा तो कितने भी आ जाए, कम से कम दो हेड आ जाए। ऐसे कौन से इवेंट है बेटा, देखिए यहाँ पे कम से कम दो हेड आए, कम से कम दो हेड आए, एच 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 में तो होता है भाई, ज्यादा से ज्यादा नहीं देखना मुझे, कम से कम दो हेड, हाँ इसमें आ रहे हैं, और कम से कम दो, हाँ दो तो आए हैं, एच नहीं नहीं टी एच एच, हाँ दो आए हैं, नहीं नहीं कम से कम दो बोला, एक नहीं बोला, नहीं कुछ नहीं, खत्म हो गया, बस ई आ गया। अब क्या बोला है, एफ क्या है इस केस में, एटमोस्ट दो आए, ज्यादा से ज्यादा दो आए, मतलब एक नहीं आए तो चलेगा, पर ज्यादा से ज्यादा दो आ सकते हैं, तीन नहीं आ सकते, ज्यादा से ज्यादा दो आ जाए तो एच एच टी होगा, ज्यादा से ज्यादा दो हेड आए तो एच टी एच होगा, एक्चुअली सिर्फ एक ही नहीं होगा, बाकी सब हो जाएंगे, एच टी टी होगा, H T H S T T, और नेक्स्ट क्या होगा, टी एच एच होगा, क्या होगा, टी एच एच होगा, ज्यादा से ज्यादा बोला, टी एच टी भी होगा, टी टी एच भी होगा और टी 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 भी होगा। अब इसको मैं क्यों कह रहा हूं, हम कह रहे हैं ज्यादा से ज्यादा दो हेड आए, कम से कम तो एक भी नहीं है, इसीलिए टी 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 होगा, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा दो है, दो के बाद नहीं आने चाहिए, तो तीन नहीं आ सकते, तो एक ही केस में तीन आता है बस, ये वाला नहीं है तो सात आएंगे बचे हुए, ठीक है। तो अब वो हमें निकालना है ई इंटरसेक्शन एफ, तो क्या है देखिए, एच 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 नहीं है, एच एच टी है, एच टी एच है क्या, एच टी एच है, और टी एच एच भी है। अब आपको निकालनी है probability ई गिवन एफ, कि बोल रहा है भाई ये, ये एफ अकर कर चुका है, ज्यादा से ज्यादा दो हेड आ चुके हैं, क्या probability है कि कम से कम दो भी आए होंगे, तो ऐसे तो तीन ही सेट है, तीन ही एलिमेंट है सॉरी, तो हो जाएगा थ्री। अब यहां से आपको पता है क्या लिखना है, N of that upon N of F, वो आप कर लो, अपने आप करो, upon three by seven, that's done, समझ गए, ठीक है। थर्ड वाला पार्ट भी मैं करता हूँ, I believe I should do, तो मैं करता हूँ इसको, ठीक है। इसको पहले मैं कॉपी करूंगा, थोड़ा पेशेंस रखिएगा, ठीक है। ये सेट मुझे चाहिए यहाँ पे ना, ठीक है, और ये भी कॉपी कर लेता हूँ।
हम्म, अब चलिए करते हैं, बस सही है। तो अब हमें बोला जा रहा है एटमोस्ट दो टेल आ जाए। ई कहता है एटमोस्ट दो टेल आए, ज्यादा से ज्यादा दो आए, एटमोस्ट, कम से कम कितने भी आ जाए, जीरो भी आ जाए, पर ज्यादा से ज्यादा दो आने चाहिए। तो ये वाला नहीं होगा, बाकी सात होंगे, खत्म। अरे दो हेड का विपरीत है ये, जैसे अपोजिट है उसका, तो बस सभी होंगे। H H H, H H T, H T H, H T T, T H H, T H T और टी टी एच। ठीक है, ज्यादा से ज्यादा दो टेल आए। एफ क्या कहता है कि एटलीस्ट एक टेल आए, कम से कम एक तो आए, ज्यादा से ज्यादा कितने भी आ सकते हैं, कम से कम एक टेल आए, कम से कम कितने टेल आए, टेल आए, एक टेल तो आए, तो ये वाला नहीं हो सकता क्योंकि कम से कम मुझे एक टेल चाहिए। तो H H T, H T H, कम से कम एक टेल आना है, कम से कम एक टेल दिखना चाहिए। दो दिख रहे हैं, तीन दिख रहे हैं, नहीं रोकना आपने आपको, वो तो कोई दिक्कत नहीं है। T H H, T H T, T T H, T T T, हो गया। अब हमें निकालना है इसका इंटरसेक्शन, तो क्या हो जाएगा बताइए। देखिए एच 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 तो है ही नहीं, H H T, H T H, H T T, T H H, T H T, T T H. Basically क्या हुआ, पहला और आखिरी वाला उड़ गया, एटमोस्ट दो टेल और एटलीस्ट वन टेल लगाने की वजह से। अब आपको क्या करना है, probability लिखनी है ई इंटरसेक्शन एफ की। तो क्या बोल रहा हूं मैं, ई गिवन एफ की, ठीक है। तो ई गिवन एफ की probability क्या होगी, एफ अगर कर चुका है, यानी कि एफ अगर कर चुका है, ई अगर करे, तो एफ वाले सेट में ई का कितने कॉमन एलिमेंट है वो आपने लिख लिए यहाँ पे, कितने कॉमन एलिमेंट है, एक दो तीन चार पांच, ये लिखना है आपको बेटा फॉर्मूला, अगर मिस कर रहे हो तो। कितने एलिमेंट है इसमें, एक दो तीन चार पांच छह, और एफ में कितने, एक दो तीन चार पांच छह सात, सिक्स बाई सेवन। इजी, समझ गए बात को। एटमोस्ट और एटलीस्ट का कंफ्यूजन अगर हुआ हो आज तक तो वो अब नहीं होना चाहिए, उसे कल तक कर दीजिए, बकवास जो होता। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, अब दो कॉइन वाला है, ये भी कर लेते हैं इसी पार्ट में, बस यहीं तक कर रहा हूं, ठीक है। I think enough video length हो चुकी होगी, तो नेक्स्ट वाले पार्ट से एट से करेंगे। तो अभी क्या बोल रहा है इसमें, दो कॉइन आर टॉस्ड वंस। तो अब की बार देखिए दो कॉइन टॉस किया है, मैंने भी आपसे बोला था कोई फर्क नहीं पड़ता, दो कॉइन को एक बार टॉस करो या फिर एक कॉइन को दो बार टॉस करो, दोनों केसेस में सैंपल स्पेस सेम आता है। तो क्या होगा, मैंने बताया इसको कैसे लिखना है, दो हेड दो टेल और हेड टेल हेड टेल।
अभी पीछे वाले पार्ट में भी समझाया था। ये सैंपल स्पेस आ गया H H, H T, T H, T T. तो पहला क्वेश्चन कह रहा है ई इवेंट वो है जब tail appears on one coin, एक कॉइन पे टेल अपीयर करना चाहिए, यानी एक कॉइन पे टेल होना चाहिए, तो एच टी या फिर टी एच, तो या तो पहले वाले पे आ जाए या तो दूसरे वाले पे आ जाए टेल, ऐसा कुछ है। एफ इवेंट वो इवेंट है जब वन कॉइन शोज हेड, एक कॉइन हेड शो करेगा, वन कॉइन शोज हेड, तो फिर क्या है एच टी। देखिए एटलीस्ट नहीं बोला है, कम से कम नहीं बोला है, तो आप एच एच नहीं ले सकते इस क्वेश्चन में। एटलीस्ट नहीं बोला है, वन कॉइन बोला है, one coin shows head, one coin shows head, तो एक कॉइन हेड शो करता है, एटलीस्ट वन कॉइन नहीं बोला है, ठीक है। वन कॉइन या तो ये वाला शो करेगा या तो दूसरा वाला करेगा, ठीक है। अब क्या बोल रहा है हमें ई इंटरसेक्शन एफ निकालना है। अगर आप ई इंटरसेक्शन एफ निकालोगे आप पाओगे कि दोनों सेम ही है, सही है। तो probability that E given F, E given F has occurred is the number of element in E intersection F that is common to both the events E and F upon the number of elements in the event F. <coughs> तो वो हो जाएगा two by two, its probability is one, ठीक है। अच्छा सेकंड पार्ट करते हैं, क्या बोल रहा है सेकंड पार्ट देखिए, नो टेल अपीयर्स, टेल नहीं आना चाहिए, किसी भी परिस्थिति में टेल नहीं आना चाहिए, तो एच एच हो सकता है बस, टेल नहीं आना चाहिए, बाकी सब में कहीं ना कहीं टेल आता है, तो टेल नहीं आना चाहिए, तो सिर्फ वो एक ही तरीका है, एक ही आउटकम है उसका, एक ही एलिमेंट है उसमें, H H. No head appears, F कह रहा है हेड नहीं होना चाहिए, तो फिर सिर्फ टी टी अकर कर सकता है, दोनों पे टेल आ जाए तभी हेड नहीं अकर करेगा। तो ई इंटरसेक्शन एफ क्या होगा, ये होगा वो नल सेट है। नल सेट को कभी भी डिब्बे मत लिखिएगा, फिर वो एक एलिमेंट बन जाता है, ठीक है, या तो ऐसे लिख दीजिए, लेकिन हम नल सेट लिख देते हैं। E intersection F null set है। आपको पता है जब ऐसा होता है तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो होते हैं नल सेट में, यानी वो क्या होते हैं, हाँ नल सेट मतलब कोई एलिमेंट नहीं है, तो जीरो होता है। अगर आपने इसको ऐसे कर दिया तो ये एक एलिमेंट है, तो वन आ जाता है यहाँ पे, ठीक है। ये गलती नहीं करनी है, सेट थ्योरी वाली गलतियां नहीं करनी है। तो एन ई इंटरसेक्शन एफ क्या हो गया, जीरो हो गया, हो गया। अब आपको ये पता है, अब आपको ये पता है कि probability E given F has occurred is nothing but number of elements in the intersection of the two events upon the number of elements in the base event, which is कहां से देख रहे हो, किसके अंदर क्या हो चुका है, क्या घट चुका है, उसमें से कितने नंबर ऑफ एलिमेंट हैं, बस ना। तो ये तो जीरो है और एफ में कितना है वन, तो आंसर आ गया जीरो, तो आंसर है जीरो। तो ऐसा कोई, कोई भी चांस नहीं है, probability अकर ही नहीं कर सकती। यानी मैं ये कह रहा हूं एक ऐसा इवेंट था हेड नहीं आया, ठीक है, मेरे पास आ गया। अब ये बताओ कि उसमें टेल भी ना आए, नो हेड अपीयर्स, हेड नहीं आया, ठीक है, हेड नहीं आया, हेड नहीं आया, तो अब वैसे उसमें क्या आएगा, टेल आए होंगे, दोनों टेल होंगे। और बोल रहा आप टेल नहीं आए हो, अरे भाई अगर हेड नहीं आया तो टेल ही आया होगा, ऐसे कैसे बोल सकते हो कि हेड नहीं आया। हाँ ठीक है, अब बताओ कि क्या probability है कि मैं उसमें से एक कुछ अगर कॉइन उछाल रहा हूँ तो उसमें से टेल भी ना आए। अरे हेड नहीं आया तो टेल ही आया होगा ना, शोले का सिक्का थोड़ी है कि बीच में रुक गया होगा ऐसे करके, ना हेड आया ना टेल आया। इस शोले के सिक्के में दोनों हेड थे, पता नहीं क्या था। तो कुल मिला के I hope it is fine. हमने क्वेश्चन नंबर सेवन तक कंप्लीट कर लिया। वीडियो को बिना लेंदी किए हुए नेक्स्ट पार्ट में क्वेश्चन नंबर एट से करेंगे। Thanks for watching, see in the next video.